अब नमस्कार बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ मैं आपके ही अपने चैनल क्यूरिन ही आयरोइदा में मैं दिपिका टंडन आज आपके लिए लेकर रहाई हूँ हेल्थ से जुड़ी समस्याओं के बारे में दोस्तों हमारा चेनल रोज आपको हेल्से जुड़ी समस्याओं के बारे में अपडेट करता रहता है साथ की साथ हेल्से जुड़ी समस्याओं से निजात पाने के तरीके भी आपको बताता है तो आईए मैं आज आपसे बात करने जा रही हूं महिलाओं से जुड़ी गंभीर समस्या के बारे में जी हां Monopause Monopause महिलाओं से जुड़ी एक ऐसी गंभीर समस्या है जो हर महिला में पाई जाती है तो दोस्तों इससे किस तरीके से निजात पाया जा सकता है इससे होने वाले symptoms क्या है और इससे होने वाले नुकसान क्या है आज हम उसके बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले मैं आपको आज बताती हूँ कि monopause जो है 45 से 55 की age में होता है महिलाओ में जिसके कारण उनके अंदर गंभीर समस्यां उत्पन हो जाती है जैसे कि वजन का बढ़ना, stress का बढ़ना, साथ की साथ heart attack जैसी गंभी समस्या भी हो सकती है diabetes जैसी समस्या होना और एक thyroid जैसी समस्या होना है इन समस्यां से हम निजाद कैसे पा सकते हैं आज हम उसके बारे में आपसे बात करेंगे तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि ये समस्यां महिलाओं के अंदर आनियमित खाने से और stressless होने के कारण आती है जी आप सभी जानते कि महिलाओं में ये एक आम बिमारी है, महावारी होना और ये महावारी 12-13 साल की उमर में शुरू होती है और जब ये बंद होती है तो इससे पहले हमें बहुत सारे संकेत मिलते हैं जिसे हम नहीं समझ पाते हैं आईए हम जानते हैं वो संकेत क्या है सबसे पहला संकेत होता है कि आपको regular stomach में pain बना रहेगा आपके पैरों में swelling आ सकती है साथ की साथ आपका stress बढ़ जाएगा stress बढ़ने के कारण आप चिरचिड़ापन मेहसूस करेंगे अब इनसे निजात कैसे पाया जा सकता है आप उसके बारे में आपसे बात करते हैं इससे निजात पाने का सबसे पहला तरीका है जब भी आपको अपने अंदर कुछ ऐसे symptoms दजर आते हैं तो आपको अपने डॉक्टर के साथ संपर करना चाहिए उनसे जानना चाहिए कि आपको किस तरह का खान पान लेना है जिससे आप ऐसी समस्याओं से निजात पा सकें दूसरा आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपको restless नहीं होना है अराम कीजिए साथ की साथ अपने खान पान पे ध्यान दीजिए और दूसरा आप जंक फूड और साथ की साथ घी और तेल जैसे मसालेदार खाने को avoid कीजिए यह सबसे अच्छा तरीका है इस समस्या से निजात पाने का तो आईए दोस्तो आप अपने डॉक्टर के साथ संपर कीजिए उनसे जानिये कि किस तरीके से समस्या से हम बस सकते हैं दूसरा इसमें एक समस्या और भी आती है वजन बढ़ने की तो आप उस समस्या पे कैसे निजात पा सकते हैं इसका तरीका है कि आप सुभा सुभा उटके सबसे पहले गरम पानी का सेवन करें गरम पानी पीने से हमारे शरीर में होने वाली बहुत सारी समस्याओं से हमें निजात मिलता है जिससे हमारा वजन भी नहीं वड़ेगा और साथ के साथ कोई और गंभी समस्या भी हमें नहीं होगी और आज के लिए दोस्तो इतना ही आगे आपके लिए हम और अपडेट्स लेकर आएं इस चीज से रिलेटिड अगर आप चाहते हैं तो आप हमारे comment box में हमें जरूर बताएं हम उस समस्या का निजात लेकर जरूर आपके सामने आएंगे तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप कोई लिए हम कुछ नया लेकर आएं तो आप हमें हमारे comment box में लिखना न भूलें आप जिस भी समस्या के बारे में हमें लिग भेजेंगे हम उस पर रिसर्च करकर उससे जुड़े निजात आपके लिए लेकर आपके सामने दुबारा ज़रूर हाजिर होंगे तब तक आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले और अगर आप हमारे लेट